महत्वपूर्ण जीके के क्वेश्चन देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए R K dark knowledge channel को।
दिल्ली से पालनपुर तक विस्तृत अरावली पर्वत श्रृंखला की कुल लंबाई है। ऑप्शन ए छह सौ बानवे किलोमीटर, ऑप्शन बी 550 किलोमीटर, ऑप्शन सी 490 किलोमीटर या ऑप्शन डी एक हज़ार बावन किलोमीटर। सही आंसर है ऑप्शन ए छह सौ बानवे किलोमीटर। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य की आदिवासी जनजातियां मुख्यतः राज्य के किस भौगोलिक क्षेत्र में निवास करती हैं? ऑप्शन ए या ऑप्शन डी। सही आंसर है ऑप्शन सी अरावली पर्वतीय प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, राज्य की सर्वोच्च पर्वत चोटी गुरु शिखर के निकट कौन सा पठार है? ऑप्शन ए बोराट का पठार, ऑप्शन बी उड़िया का पठार, ऑप्शन सी मालवा का पठार या ऑप्शन डी भीम का पठार। सही आंसर है ऑप्शन बी उड़िया का पठार। अगला प्रश्न है, राजस्थान की बारहमासी नदियां कौन सी हैं? Option A Banas Chambal, option B Chambal Banganga, option C Chambal Mahi या ऑप्शन डी चंबल और काली सिंध। सही आंसर है ऑप्शन बी चंबल बाणगंगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी नस्लें राजस्थान भेड़ों से संबंधित नहीं है? ऑप्शन ए चोकला एवं मगरा, ऑप्शन बी सोनाड़ी एवं खेरी, ऑप्शन सी नाली एवं पुंगल या ऑप्शन डी सूरती एवं मुर्रा।
सही आंसर है ऑप्शन डी सुरती एवं मुर्रा। अगला प्रश्न है, राजस्थान में सदाबहार वन पाए जाते हैं। ऑप्शन ए उदयपुर में, option B Mount Abu, option C Kota में या ऑप्शन डी अजमेर में। सही आंसर है ऑप्शन बी माउंट आबू में। अगला प्रश्न है, मंकी वैली किसका नाम है? Option A Nahargarh, option B Amer, option C Galtaji या ऑप्शन डी जयगढ़। सही आंसर है ऑप्शन सी गलताजी। हमारा अगला प्रश्न है, राजस्थान राज्य के किस जिले को अन्न का कटोरा कहते हैं? Option A Pali, option B Jhalawar, option C Hanumangarh या ऑप्शन डी श्री गंगानगर। सही आंसर है ऑप्शन डी श्री गंगानगर। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध सूरतगढ़ यांत्रिक कृषि फार्म कौन से जिले में है? Option A Udaipur, option B Shri Ganganagar, option C Bikaner या ऑप्शन डी हनुमानगढ़। सही आंसर है ऑप्शन बी श्री गंगानगर। अगला प्रश्न है, राजस्थान में क्षेत्र के आधार पर सिंचाई के साधनों में दूसरा स्थान किसका है? ऑप्शन ए नहरों का, ऑप्शन बी कुओं व नलकूपों का, ऑप्शन सी तालाबों का या ऑप्शन डी नदियों का। सही आंसर है ऑप्शन ए नहरों का। अगला प्रश्न है, जवाई बांध कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए भीलवाड़ा जिला, ऑप्शन बी कोटा जिला, ऑप्शन सी पाली जिला या ऑप्शन डी जयपुर जिला। सही आंसर है ऑप्शन सी पाली जिला। अगला प्रश्न है, राजस्थान की सबसे कम सीमा किस राज्य से लगती है? Option A Punjab, option B Madhya Pradesh, option C Uttar Pradesh या ऑप्शन डी हरियाणा।
सही आंसर है ऑप्शन ए पंजाब। अगला प्रश्न है, राजस्थान राज्य का कुल क्षेत्रफल कितना है? ऑप्शन ए दो लाख चौबीस हजार वर्ग किलोमीटर, ऑप्शन बी तीन लाख बयालीस हजार वर्ग किलोमीटर, ऑप्शन सी चार लाख चौबीस हजार वर्ग किलोमीटर या ऑप्शन डी पाँच लाख बयालीस हजार वर्ग किलोमीटर। सही आंसर है ऑप्शन बी तीन लाख बयालीस हजार वर्ग किलोमीटर। अगला प्रश्न है, सत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा जिस जिले से गुजरती है वह है? Option A Jodhpur, option B Jaisalmer, option C Dholpur या ऑप्शन डी नागौर। आंसर है ऑप्शन बी जैसलमेर। अगला प्रश्न है, राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई कितनी है? ऑप्शन ए एक हज़ार सत्तर किलोमीटर, ऑप्शन बी नौ सौ सत्तर किलोमीटर, ऑप्शन सी ग्यारह सौ सत्तर किलोमीटर या ऑप्शन डी आठ सौ सत्तर किलोमीटर। सही आंसर है एक हज़ार सत्तर किलोमीटर। अगला प्रश्न है, क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? Option A Barmer, option B Jaisalmer, option C Bikaner या ऑप्शन डी भीलवाड़ा। आंसर है ऑप्शन बी जैसलमेर। अगला प्रश्न है, राजस्थान की सर्वाधिक सीमा किस राज्य से लगती है? ऑप्शन ए है Uttar Pradesh, option B Punjab, option C Gujarat या ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। ये आंसर है ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। अगला प्रश्न है, राजस्थान में क्षेत्रफल के आधार पर सबसे छोटा जिला कौन सा है? ऑप्शन ए है Baran, option B Bundi, option C Dholpur या ऑप्शन डी हनुमानगढ़।
सही आंसर है ऑप्शन सी धौलपुर। अगला प्रश्न है, राजस्थान के किस प्रदेश में बीहड़ मिलते हैं? Option A Banas basin, option B Mahi basin, option C Luni basin या ऑप्शन डी चंबल बेसिन। सही आंसर है ऑप्शन डी चंबल बेसिन। अगला प्रश्न है, छप्पन का मैदान किस जिले में स्थित है? Option A Banswara, option B Pali, option C Tonk या ऑप्शन डी अजमेर। सही आंसर है ऑप्शन ए बांसवाड़ा। अगला प्रश्न है, राजस्थान का मरुस्थल किस नाम से जाना जाता है? Option A Sahara, option B Kalahari, option C Thar या ऑप्शन डी धरियन। सही आंसर है ऑप्शन सी थार। अगला प्रश्न है, राजस्थान में सबसे ऊंचा पर्वत शिखर किस जिले में है? Option A Jalore, option B Nagaur, option C Sirohi या ऑप्शन डी अजमेर। सही आंसर है ऑप्शन सी सिरोही। अगला प्रश्न है, डांगलैंड किसका भाग है? ऑप्शन ए बोराट पठार, option B Lasidia, option C Karauli पठार, ऑप्शन डी आबू पर्वत। आंसर है ऑप्शन सी करौली पठार। अगला प्रश्न है, राजस्थान का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? ऑप्शन ए गिरवा पठार, ऑप्शन बी उड़िया पठार, ऑप्शन सी करौली पठार या ऑप्शन डी बोराट का पठार। सही आंसर है ऑप्शन बी उड़िया का पठार। अपने आंसर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं।